Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. आज हम सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर टू, जो कि वर्तनी शुद्धि से संबंधित है, आर ओ ए आर ओ दो हज़ार तेईस। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों का संकलन, जो कि घटना चक्र से ही लिए गए सभी प्रश्न हैं, जो U P P C S और आर ओ ए आर ओ में आए हुए हैं। और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं उनको बता दें कि आपको मेरे चैनल पर सामान्य Hindi R O A R O playlist में हिंदी से संबंधित सभी वीडियो मिल जाएंगे। सबसे पहले आप अगर देखना शुरू करेंगे तो आप पहले जो चैप्टर पढ़ाए गए हैं उनको देखिएगा, उसके बाद प्रैक्टिस सेट सॉल्व कीजिएगा जो प्रश्न एग्जाम में आए, ठीक है। इससे ये होगा कि आप चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, आपको अंदर का सब कुछ होता नहीं है, जैसे कि विशेषण विशेष है उसी में ही है कि कई उसके प्रकार होते हैं, उनके बारे में अगर आप पढ़े रहेंगे तो आप आंसर आराम से दे लेंगे, ठीक है। तो पहले ज़रूरी है उसके बारे में पढ़ना, फिर उसके बाद प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना। और देखिएगा ज़रूर, वीडियो बहुत ही अच्छे हैं और प्रश्नों का संकलन भी बहुत ही अच्छा है। और पूरा मेरा मतलब पूरा सिलेबस मैंने कवर करा दिया है जो आर ओ आर ओ दो हज़ार तेईस से संबंधित है। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन। इसमें अधीन ये गलत है, व्यवहारिक मिष्ठान, अत्यधिक ये वर्तनी हमारी शुद्ध है। कौन सी? अत्यधिक वर्तनी हमारी शुद्ध है। क्यों? क्योंकि देखिए अधीन में बड़ा लग गया है, यहाँ देखिए शुद्ध लिखा है। अधीन कैसे लिखा जाएगा? छोटा और अधीन। व्यवहारिक नहीं व्यवहारिक होता है। मिष्ठान मिष्टान होता है। क्या होता है? मिष्टान। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। अगला देखते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। शुद्ध शब्द क्या होता है? आनुषंगिक। आनुषंगिक। तो ये और शेष जितने हैं वो सब अशुद्ध हैं। अगला है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। परीक्षा तो सभी को पता होगी, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। प्रश्न आसान ही आते हैं, बस ये रहता है ना कि हमने उसे एग्जामिन नहीं किया रहता कि कैसे करना है। देखिए कुछ प्रश्न आप लगाएंगे तो देखिए पिछले कल के प्रश्न में भी यही आया था क्वेश्चन, अनुग्रहित। अनुग्रहित कौन सा ऑप्शन सही है? बी ऑप्शन। जिन्होंने कल का वीडियो देखा होगा वो अनुग्रहित की स्पेलिंग सही कर लेंगे। अगला है थर्टी एट नंबर, व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध शब्द है नर्क। इसमें देखिए कौन सा शुद्ध शब्द है? ऑप्शन नंबर ए नर्क, ठीक। और सब गलत है। कुछ लोग इसको लगाएंगे लेकिन नरक नरक ये वाला ज़्यादा सही, मतलब यही सही है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। इसमें टिप्पणी का करना है, ये तो गलत है, ये भी टिप्पणी गलत है। अगला देखते हैं क्या है ऑप्शन। ये देखिए इसमें ये टिप्पणी भी गलत है, डी ऑप्शन की टिप्पणी सही है, ठीक है। अगला है चालीस नंबर, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। अंत्याक्षरी, अंत्याक्षरी ये सही है। पूजनीय, पूजनीय होता है, ये कवियित्री नहीं होता, कवयित्री होता है, तदोपरांत, तदुपरांत होता है। ये नीचे लिखा है पूजनीय, तदुपरांत और कवित्री ऐसे लिखा जाएगा। हमारा ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला है फोर्टी वन नंबर, अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द बताना है। इसमें अशुद्ध वर्तनी उज्ज्वल तो सही लिखा हुआ है, और ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी समुज्ज्वल। देख लीजिए समुज्ज्वल कैसे लिखा जाएगा। समुज्ज्वल अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, इसकी शुद्ध वर्तनी समुज्ज्वल है। जो दो जा होते हैं वे आधे होते हैं, उज्ज्वल में भी दो जा लिखते हैं वो भी आधे आधे रहते हैं, और इसमें भी आधे आधे। समुज्ज्वल ये शुद्ध होगा और जबकि ये गलत है, हमारा ऑप्शन नंबर डी सही है इसमें अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द। फोर्टी टू नंबर अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें भी बताना है, तो इसमें है निश्चेष्ट, ऑप्शन नंबर बी। इसमें आशीर्वाद सही लिखा है। निश्चेष्ट देख लीजिए कैसे लिखना है, ऐसे लिखना है। इसमें जो शाह लगा दिया है षटकोण वाला वो नहीं होगा, शलजम वाला शाह होगा ऐसे, ठीक है। देखिए 2013 में आया हुआ है प्रश्न। अगला है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, ऑप्शन नंबर ए धोबिन। धोबिन ना धोबनी होता है, धोबिनी, धोबी, ये सब गलत है। ऑप्शन नंबर ए केवल शुद्ध देखिए, धोबिन ऐसे लिखा जाएगा। अगला है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें बताना है, तो भागीरथी होता है। क्या होता है? Bhagirathi, option number D B Bhagirathi. इसमें आपको बहुत ध्यान से देखना है शुद्ध वर्ड जो रहते हैं। अगला है हमारा फोर्टी फाइव नंबर, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें बताना है। विरहिणी, विरहिणी होता है विरहिणी, ये सही है, जबकि और सब अशुद्ध है। अशुद्ध को देखिए ही नहीं, बस शुद्ध देखिए और उसकी स्पेलिंग जो है उसको देखिए कि कैसे लिखी हुई है, विरहिणी। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो कौन सा शब्द इसमें शुद्ध है? ऑप्शन नंबर ए विदुषी। अगर आपको शुद्ध वर्तनी आ रही है तो आपको अशुद्ध वाले स्वतः ही आपसे एलिमिनेट हो जाएंगे वो कि ये ऑप्शन सही नहीं है। अगला है फोर्टी सेवन नंबर, किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? अशुद्ध देखना है, ऑप्शन नंबर डी भुक्खड़। भुक्खड़ को क्या? भुक्खड़ ऐसे लिखा जाएगा, आधा का और खा भुक्खड़, जबकि बुझक्कड़ और लंगड़ कोंकड़ ये सब सही है। हम्म? अभी हमारा ऑप्शन कौन सा सही है? डी भुक्खड़, ये अशुद्ध वर्तनी है। अगला है किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, इसमें बताना है। इसमें किसके? छिद्रान्वेषी, ये हमारा ऑप्शन नंबर बी, जबकि निर्नुनासिक और ये सब चीज़ें सही हैं, जबकि छिद इसकी शुद्ध वर्तनी देख लीजिए आप, छिद्रान्वेषी, इसमें कौन सा शाह लगा है और इसमें कौन सा शाह लगा है, ये इसी का अंतर है। इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है।
अगला देखिए फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कवयित्री, ऑप्शन नंबर ए कवयित्री, ठीक है, और सब हमारे क्या है, अशुद्ध हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पचास नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शुद्ध है? दोबारा ये आया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लग रहा है, कवयित्री, ठीक है, जिनको आता है अच्छी बात है। फिफ्टी वन नंबर, कवि का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? कवित्री, कवयित्री, ऑप्शन नंबर सी सही है। उसको पढ़कर देख लीजिए, अगर वर्तनी उच्चारण पर भी पड़ता है कि आप जो उच्चारण करेंगे वैसा ही आप शब्द देखेंगे। अगर आपका उच्चारण गलत है, स्पष्ट नहीं है, तो आप गलत आंसर टिक करेंगे, इसलिए उच्चारण पर भी बहुत ध्यान देना है। अब ज़रूरी नहीं है कि सभी का उच्चारण शुद्ध ही हो, ठीक है, कुछ लोग शब्दों को अलग तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन उन्हें पढ़ना तो आता है लेकिन वो गलत तरीके से पढ़ लेते हैं। अगला देखते हैं फिफ्टी टू नंबर, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द शुश्रूषा, शुश्रूषा ये है, और शेष क्या है? और सब अशुद्ध हैं। देख लीजिए इसकी वर्तनी कैसी है, शुश्रूषा, ठीक है। अगला है फिफ्टी थ्री नंबर, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द ईर्ष्या, डी सही है, ईर्ष्या, इसकी शुद्ध वर्तनी कैसी है? ऐसे। अगला है फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द मनोरथ सही, उल्लंघन सही, उज्ज्वल है। देखिए उज्ज्वल कितना इंपॉर्टेंट है, इसमें दो जा होते तो सही हो जाते हैं आधे आधे वाले, उज्ज्वल, ठीक है, और सब सही है। अगला है पचपन नंबर क्वेश्चन, शुद्ध शब्द रूप है दुर्निवार, ऑप्शन नंबर डी, ये ऐसे लिखा जाएगा, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, कैसे है? दुर्निवार या दुर्निवार्य, ठीक है, ये दोनों ही रूप शुद्ध हैं। अगला फिफ्टी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा? अंत्याक्षरी होता है, तो इस हिसाब से बी सही है, ऑप्शन नंबर बी, और सब गलत है। हम्म, अंत्याक्षरी। अगला है फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, किसकी वर्तनी शुद्ध है? तो इसमें द्वारका, इसकी वर्तनी शुद्ध है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द द्वारका है, जबकि द्वारिका जो हम लिखा जाता है ऐसे, ये अशुद्ध होता है, द्वारका ऐसे लिखा जाता है, ध्यान दीजिएगा ये अशुद्ध है। हो सके तो पेपर पेन लिए हों तो नोट कर लीजिए इसको, द्वारका, ठीक है। और इसमें पूजनीय, ये भी गलत है, पूजनीय कैसे लिखा जाएगा? पूजनीय, हम्म। और इसी प्रकार अंतर्ध्यान में भी अशुद्ध वर्तनी है, अंतर्धान होता है क्या? अंतर्ध्यान नहीं, अंतर्धान ऐसे लिखा जाएगा। अहिल्या में अशुद्ध वर्तनी है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द अहल्या होता है, क्या होता है? अहल्या। देख लीजिए अहिल्या भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अहिल्या नोट कर लीजिए और द्वारका नोट कर लीजिए जो है अंतर्धान। शुद्ध वर्तनी बस नोट करते जाइए, जिनकी कैसे कैसे लिखना है, बस हो गया, सबको लिखने की ज़रूरत नहीं है।
अगला है फिफ्टी एट नंबर, नीचे दिए गए शब्दों में किसकी वर्तनी शुद्ध है? शुद्ध वर्तनी संन्यासी, संन्यासी है, ये भी कल में आया था ये क्वेश्चन। सा के ऊपर बिंदी भी रहती है और आगे आधा ना भी लेकर लगा रहता है, संन्यासी, यही वर्तनी शुद्ध होगी। और फिर आगे देखने का सवाल ही नहीं उठता, ऑप्शन नंबर ए। अगला है फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी, इसमें वर्तनी का शब्द बताना है, तो ये दोनों ही शुद्ध लग रहे हैं। आगे देखते हैं फिफ्टी नाइन में वांगमय, ऑप्शन नंबर सी वांगमय, ठीक, ये सही होगा। अगला है साठ नंबर, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द रूप कौन सा है? वंदना, ऑप्शन नंबर सही ये है। वा के बाद आधा ना ऐसे भी वंदना लिखते हैं, लेकिन शुद्ध रूप कौन सा है हमारा, ये है, इसे नोट की कर लीजिए, ये शुद्ध रूप नहीं है, ठीक है। अगला है, इनमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है अंतर्धान, अभी हम लोगों ने पढ़ा था तो यही शुद्ध हुआ, और किसी को देखने की ज़रूरत है? नहीं ज़रूरत है, लेकिन हमें इनके बारे में भी जानना है कि इसमें क्या गलती है। अब ये षष्ठम लिखा है, षष्ठम के स्थान पर षष्ठ होना चाहिए। हम्म, सहस्त्र लिखा है, सहस्त्र के स्थान पे ऐसे सहस्त्र होगा, ठीक है, त्रा से जुड़ा हुआ सा, तभी ये वर्तनी शुद्ध कहलाएगी, इसको भी नोट कर लीजिए। और अनुषंगिक नहीं आनुषंगिक, ये तो हमने देखा था, ये भी नोट कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, जो परीक्षा में आए हैं उसी में से ही आएगा, ठीक है। तो फिर इनको ज़रूर सही करके ही, चाहे और कुछ देखिए ना देखिए, लेकिन जो परीक्षाओं में प्रश्न आए हैं हिंदी में, उनको ज़रूर और सही उनकी वर्तनी देख लीजिए, उसमें जो भी है उसको ज़रूर देख लीजिए उन प्रश्नों को, बस। इससे ज़्यादा अभी इतना समय अब नहीं है, लेकिन आप उन प्रश्नों को ज़रूर देखिए जो पूर्व की परीक्षाओं में आए हुए हैं, क्योंकि एग्ज़ाम का पेपर उन्हीं में से ही बनता है। अगला सिक्सटी टू, इन नामों में से एक की वर्तनी अशुद्ध है। अब बताइए इसमें किसकी वर्तनी अशुद्ध है? कौशल्या, मैथिली शरण गुप्त, मेघनाद, राहुल सांकृत्यायन। तो इसमें क्या गलती है? ऑप्शन नंबर डी, राहुल सांस नहीं, राहुल सांकृत्यायन होता है। क्या है? राहुल सांकृत्यायन, इसको भी नोट कर लीजिए, अच्छा है। अगला है सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन, इनमें से एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है। अशुद्ध किसकी है? जागृत की है। अधीन सही है, भागीरथी सही है, अनुग्रहित भी सही है। जागृत में कौन सा रा लगेगा? देखिए जागृत में ये वाला रा लगता है, गा के नीचे किस प्रकार से देख लीजिए, और जागृत ऐसे या जागृति, हम्म, ये शुद्ध वर्तनी है, इसको नोट कर लीजिए। अगला सिक्सटी फोर नंबर, इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है? ज्योत्सना। ज्योत्सना, इसमें आधा ता और आधा सा भी रहता है, जरूर से इसे नोट किया जाए, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अगला है सिक्सटी फाइव नंबर, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। अभी हमने देखा है ज्योत्सना कौन सा सही रहेगा, जिसमें आधा ता और सा रहेगा, ज्योत्सना, और सब देखना ही नहीं है।
अब जिनको आता रहता है ना, उनकी नज़र सिर्फ़ सही आंसर पे टिकती है और ऑप्शन से तो कोई मतलब ही नहीं। जब आपने देख लिया कि एक हमारा संन्यासी सही है, ऊपर बिंदी उसमें सा में लगी, आगे आधा ना भी लिखा हुआ है। अब देखिए ये भी प्रश्न अच्छा है, ये भी हमने कल देखा था, एक है सही। इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द तो कौन सा है? हिरण्यकशिपु। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें से कौन सा है? हिरण्यकशिपु। इसकी वर्तनी देख लीजिए, नोट कर लीजिए अगर नोट कर रहे हो आप तो। सिक्सटी सेवन नंबर, इनमें से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? संन्यासी अशुद्ध है, पता चल रहा है ना, इसमें बिंदी नहीं लगी है। और इसमें देखिए दो ऑप्शन वाल्मीकि में, वाल्मीकि में जो वाल्मीकि भी अशुद्ध है, क्यों? क्योंकि वाल्मीकि ऐसे लिखा जाएगा, नोट कर लीजिए वाल्मीकि भी, का में छोटी की मात्रा लगेगी, वाल्मीकि ये शुद्ध है और संन्यासी, ठीक है, दो ऑप्शन हो गए। अगला क्या है? शुद्ध वर्तनी का इसमें भी चयन करना है, sixty eight number, sixty eight number का ऑप्शन नंबर बी जाजवल्यमान। क्या है? जाजवल्यमान, इसको भी नोट कर लिया जाए, इसका ऑप्शन नंबर बी सही है और सभी क्या गलत है, जाजवल्यमान। अगला हमारा प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी बताना है, इसमें कौन सी है? सांप्रदायिक होता है ना, सांप्रदायिकता, ऑप्शन नंबर बी सांप्रदायिकता, ठीक है। ये सब अशुद्ध है, इनको देखने का कोई मतलब ही नहीं। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें बताना, निरपराध, कल हमने देखा ही था, तो निरपराध किसमें? ऑप्शन नंबर डी में है, निरपराध होता है। अगला क्या है? सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी का इसमें चयन करना है। अतिशयोक्ति होता है, क्या होता है? अतिशयोक्ति, ऑप्शन नंबर बी अतिशयोक्ति। सब और सबको देखना ही नहीं हमें। अगला हमारा प्रश्न है सेवेंटी टू नंबर, निम्नलिखित में से एक की वर्तनी अशुद्ध है। शुश्रूषा, ये तो सही था, वेशभूषा, मनीषा, शुश्रूषा। देखिए शुश्रूषा भी हम देखे थे, ये सही है, ये गलत है, तो हमें अशुद्ध का चयन करना है, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी ये होगा, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक वर्तनी अशुद्ध है, उसे चयनित करना है। श्रृंगार ही गलत है, क्योंकि श्रृंगार में ऐसे ही रहता है ना, ये लिखा है श्रृंगार शुद्ध वर्तनी वाला, ठीक है। और उज्ज्वल में दो जाए, ये भी सही है, कवित्री सही है, श्रद्धा सही है, ठीक है। नोट कर लीजिए, श्रृंगार भी अच्छा है, मतलब कि अच्छा प्रश्न है, श्रृंगार से बनता है। अगला है सेवेंटी फोर नंबर, सिन्हनी शब्द की शुद्ध वर्तनी है, ऑप्शन नंबर सिन्हनी, ठीक। तो आप समझ ही गए होंगे कि कैसे करना है। वर्तनी जिसको आती होगी शुद्ध, जिन्होंने ज़्यादा पढ़ा है देखा है, तो वो सही ऑप्शन पर ही जाएंगे, उसे जल्दी से टिक कर लेंगे, तो और ऑप्शन देखने का सवाल ही नहीं उठता है। और ऐसे ही पढ़ते रहिए, समय बहुत कम है, अब अपना आलस त्याग दीजिए। और ठंड का मौसम भी अच्छा मौसम है, रजाई में घुसे रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। धन्यवाद।